हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों, आज हम लोग Translation के द्वारा दीपावली यानी कि Diwali पर एक पैराग्राफ लिखने जा रहे हैं। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, कृपया इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, आपको बिल्कुल रटना नहीं पड़ेगा। दुर्गा पूजा की तरह Diwali भी भारत का एक प्रमुख त्यौहार है। दुर्गा पूजा की तरह, like Durga Puja, like Durga Puja, Diwali is also one of the major festivals of India. Like Durga Puja, Diwali is also one of the major festivals of India. यह पूरे भारत में बड़े ही उत्साह के साथ मनाई जाती है। तो दोस्तों, यहाँ पर है मनाई जाती है, यानी कि यह Passive Voice में है। और यहाँ पर सेंटेंस की शुरुआत करेंगे it is celebrated से। तो यहाँ पर लिखेंगे it is celebrated, यह मनाई जाती है, ऑल ओवर इंडिया, बड़े ही उत्साह के साथ, विद ग्रेट इंथुजियाज्म, या फिर with great pomp and show भी लिख सकते हैं। It is celebrated all over India with great enthusiasm. Diwali का अर्थ है दियों की पंक्ति। Diwali means the row of lights. अतः इसे रोशनी का त्योहार भी कहा जाता है। Hence it is also known as the festival of lights.
Hence it is also known as the festival of lights. यहाँ पर आप कॉल्ड का भी यूज कर सकते हैं। Hence it is also called the festival of lights. यह कार्तिक महीने में मनाई जाती है। It is celebrated in the month of Kartik. Diwali के आरंभ की अनेक पौराणिक कथाएं प्रचलित है। There are many mythological stories of the beginning of Diwali. There are many mythological stories of the beginning of Diwali. एक कथा के अनुसार श्री रामचंद्र जब चौदह वर्ष के बाद रावण को मारकर वनवास से वापस अयोध्या आए, तब सभी जगह खुशी के दिए जलाए गए। तो दोस्तों यहाँ पर है एक कथा के अनुसार, यानी कि according to a legend, when Shri Ramchandra returned to Ayodhya after killing Ravan after 14 years from exile, इसका मतलब वनवास होता है, तब के लिए बस एक कोमा दे देंगे। खुशी के दिए जलाए गए, the lamps of happiness were lit. Light में जलाना होता है, वर्ब टू लीट हो जाएगा। एवरीवेयर, According to a legend, when Shri Ramchandra returned to Ayodhya after killing Ravan after 14 years from exile, the lamps of happiness were lit everywhere. यह पर्व बुराई के ऊपर अच्छाई की जीत का प्रतीक है। This festival symbolizes the victory of goodness over evil. This festival symbolizes the victory of goodness over evil. यह पर्व बुराई के ऊपर अच्छाई की जीत का प्रतीक है। दिवाली से पहले लोग अपने घरों की साफ सफाई करते हैं। Before Diwali the people clean their houses और दिवाली के दिन रोशनी से सजाते हैं। And decorate their houses with lights on Diwali. या फिर दोस्तों आप यहाँ पर लिख सकते हैं on the day of Diwali. कुछ लोग रंगोली भी बनाते हैं। Some people also make rangolis. Some people also make rangolis. Diwali पर भगवान गणेश और देवी लक्ष्मी की पूजा की जाती है। तो यहाँ पर लिखेंगे the Lord Ganesha and the goddess Lakshmi are worshipped, यानी कि पूजा की जाती है, Passive Voice में है। ऑन दिवाली या फिर on the day of Diwali भी आप लिख सकते हैं। लोग अपने रिश्तेदारों तथा दोस्तों के बीच मिठाइयाँ बांटते हैं। People distribute sweets among their relatives and friends. People distribute sweets among their relatives and friends. बच्चे पटाखे जलाते हैं। हमें पटाखे जलाते समय सावधान रहना चाहिए। तो यहाँ पर लिखेंगे द चिल्ड्रन। आप द का यूज़ नहीं भी कर सकते हैं। मान लीजिए बच्चों में यह कॉमन है कि सभी बच्चे पटाखे जलाते ही हैं, तो आप द का यूज़ नहीं भी कर सकते हैं। यहाँ पर सिंपली लिख सकते हैं चिल्ड्रन फायर क्रैकर्स। हमें पटाखे जलाते समय सावधान रहना चाहिए। We should be careful while firing crackers. Children fire crackers. We should be careful while firing crackers. Diwali हमें भाईचारे, सहयोग, सुख और शांति का संदेश देती है। Diwali gives us the message of brotherhood, cooperation, happiness and peace. Diwali gives us the message of brotherhood, cooperation, happiness and peace. हम लोगों को इसे किसी भी गलत कार्य के द्वारा बिगाड़ना नहीं चाहिए। We should not spoil it by doing any wrong deed. We should not spoil it by doing any wrong deed. उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। All right friends, thanks for watching, have a great day.